डीजे को चैलेंज देने के बाद युविका अपने सेल के अंदर जा रही थी कि उसके सर पर पीछे से डीजे की खरीदी हुई जेलर डंडा मार देती है।
जिस
इसके बाद उसको चोट आ जाती है। जो डॉक्टर युविका का इलाज कर रही थी, दवाई देते टाइम वो बोलती है कि आपा से बचकर रहना वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है।
जिस
आपा की डॉक्टर बात कर रही थी, ये वही आपा है जिसने युविका को बाकी के कैदियों से मार खिलवाया था। युविका डॉक्टर के बॉक्स में से एक टूल चुरा लेती है। शायद युविका उस टूल के ज़रिए जेल से बाहर निकलने वाली है। जब युविका का सेल खुलता है तो युविका दूसरे कैदियों के पीछे छुप जाती है ताकि जो लोग सेल के अंदर आए हैं वो युविका को ना देख सके। जेल से बाहर निकलना तो आसान नहीं है। युविका के लिए देखते हैं कि आखिर उसने टूल को क्यों चुराया है, वो क्या करना चाहती है उस टूल से।
युवे
युविका से डीजे मिलकर जब घर आता है तो वो अर्जुन को प्रे करते हुए देखता है तो समझ जाता है कि अर्जुन अपनी बहन के लिए प्रे कर रहा है, वो जल्द से जल्द अपनी बहन को जेल से निकलवाना चाहता है। अर्जुन से बात करते टाइम डीजे अर्जुन के सामने एक शर्त रख देता है कि उसे युविका को मारना है। अगर अर्जुन युविका को मार देगा तो डीजे उसकी माँ की जान नहीं लेगा। अब अर्जुन को अपनी बहन और माँ में से किसी एक को चुनना है। अर्जुन जिसे चुनेगा उसी की बचेगी जान।
क्या
क्या होगा अर्जुन का फैसला? अर्जुन किसे चुनेगा, युविका को या फिर अपनी माँ भूमि को? डीजे चाहता है कि अर्जुन अपनी माँ को चुने और अर्जुन ऐसा ही करेगा, अपनी माँ को ही चुनेगा।
हो
हो सकता है कि अर्जुन अपनी माँ को ही चुने और युविका को ना चुने, क्योंकि उसके लिए अपनी माँ सबसे पहले है।
वन।
vanshaj के आने वाले अपकमिंग एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि युविका जेल से बाहर निकल पाई या फिर नहीं, और अर्जुन ने किसे चुना, युविका को या फिर अपनी माँ भूमि को।